जय हिंद दोस्तों 40 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट। पंजाब में आम आदमी पार्टी को सत्ता में आए करीब सात महीने हो गए हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि अभी तक सरकार अपने कामकाज की प्रक्रिया में संतुलन नहीं बिठा पाई है। ख़ास तौर पर पिछले कुछ समय से राज्य सरकार और राज्यपाल के बीच जैसी खींचतान की खबरें आ रही हैं, उससे साफ है कि सत्ता के अलग अलग स्तंभों के बीच अभी सामंजस्य नहीं हो पाया है। मसलन गुरुवार को पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने राज्यपाल बनवारीलाल पुरोहित पर राज्य सरकार के कामकाज में लगातार हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया। यह तल्खी कार्यों में नाहक दखल से आगे इस ओर जाता दिख रहा है कि उन्होंने राज्यपाल के किसी अन्य केंद्र से संचालित होने के बारे में भी सवाल उठा दिया। गौरतलब है कि पहले राज्य विधानसभा का सत्र बुलाने को लेकर राज्यपाल पर अवरोध पैदा करने का आरोप लगा था।
उसके बाद Baba Farid university of health sciences और अब पंजाब कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति निरस्त करने के आदेश को लेकर मुख्यमंत्री ने राज्यपाल के फैसले को कटघरे में खड़ा किया। पैरा। सवाल यह है कि जिन कार्यों में राज्यपाल को दखल देने या किसी फैसलों को निरस्त की ज़रूरत पड़ी, क्या वे राज्य सरकार के अधिकार क्षेत्र से बाहर हैं? स्टॉप। दोस्तों, अगर आप इसका PDF फाइल चाहते हैं तो आप हमारे What's App group या Telegram Link से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगली डिक्टेशन में।